नमस्कार दोस्तों, Pathfinder के modern Indian history lecture series में आपका स्वागत है। आज लेक्चर नंबर 20 में हम डिस्कस करेंगे 1857 की क्रांति के पहले हुए ट्राइबल अपराइजिंग्स के बारे में। ट्राइबल अपराइजिंग में आपको क्या याद रखना है, बिल्कुल सिमिलर जो किसान विद्रोह में हमने पढ़ा था उसी प्रकार से यहाँ पर भी एक तो ईयर इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपसे क्रोनोलॉजी पूछी जा सकती है। दूसरा और सबसे महत्वपूर्ण है वो है कि विद्रोह क्यों शुरू हुआ, रीजन क्या है उसके पीछे। अब रीजन यहां पर भी ज्यादातर जमीन से जुड़े हुए हैं, टैक्सेशन से जुड़े हुए हैं। तीसरा कि उस विद्रोह को लीड किसने किया था, जो इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं उनके नाम कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं, स्पेशली जब किसी विद्रोह की एनिवर्सरी है, 100, 150, 200 साल होने वाले हैं, तो फिर उस समय वो ऑटोमेटिकली इंपॉर्टेंट हो जाता है। और चौथा कि उसके खत्म होने के बाद उसका कुछ इम्पैक्ट था क्या, अगर इम्पैक्ट था, लॉन्ग लास्टिंग कोई इम्पैक्ट है तो उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। तो ये चार चीज़ें आपको याद रखनी है हर ट्राइबल और पेजेंट अपराइजिंग के बारे में। अब क्योंकि हम अभी तक 1857 के पहले वाले आंदोलन या विद्रोह के बारे में पढ़ रहे हैं, तो इनके बाद भी जो विद्रोह हुए हैं उनको मैं एक लेक्चर में कवर कर लूंगा। पेजेंट और ट्राइबल दोनों एक साथ कवर होंगे। तो कुल मिलाकर ये जितने भी किसान और आदिवासी विद्रोह हैं इनके तीन लेक्चर होंगे। तो तीनों आप चाहें तो बाद में सीक्वेंस में भी देख लीजिएगा, लेकिन अभी मैं क्रोनोलॉजी के हिसाब से चल रहा हूं, इसीलिए केवल 1857 के पहले वालों को मैं पढ़ा रहा हूं। दोस्तों, Unacademy platform पर मेरा प्लस कोर्स स्टार्ट हो चुका है और वहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। MAHIPAL Sir आईडी है मेरी, उसमें आपको अपडेट्स मिल जाएंगी रेगुलरली, जो भी मेरी क्लासेस, स्पेशल क्लासेस या फिर कोई भी प्लस कोर्स आएगा तो उसके बारे में। और अन्य प्लेटफॉर्म्स पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं चाहें तो। आज यानी 31 मार्च को Unacademy का मेगा Subscription ऑफर का आखिरी दिन है। आज के दिन में अगर आप Unacademy का एक साल का Subscription परचेस करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा 4 मंथ्स वैलिडिटी मिलेगी। तो याद रखिए 31 मार्च को लेते हैं तो 31 जुलाई 2022 तक का Subscription तो आपको मिलेगा ही। और अगर प्रीलिम्स इससे भी आगे पोस्टपोन हो जाता है, मान लो अगस्त या सितंबर में पोस्टपोन हो जा-, हो जाता है, तो आपका Subscription प्रीलिम्स की डेट तक वैलिड रहेगा। इसका फायदा ये होगा कि आप अभी अपना एक साल में कोर्स तो कंप्लीट कर ही लेंगे, लेकिन लास्ट के जो 4-5 महीने हैं उनमें आप रिवीजन बैचेस को ज्वाइन करके टीचर्स के संपर्क में रह सकते हैं और साथ ही साथ एक रेगुलरिटी अपनी तैयारी में रख सकते हैं। तो अगर आप इस कोर्स को अवेल करना चाहते हैं तो आज ही Subscription परचेस कर लीजिए और कोड यूज कीजिएगा MAHIPAL, ताकि आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिले। Do not pay the prices that are shown on the app और वेबसाइट, वहां पर आपको 10% फ्लैट डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप ये वाला कोड यूज करते हैं। तो ये प्राइसेस आपको पे नहीं करनी है। प्लस कोर्सेज में आपको क्लासेस मिलेंगी, आइकॉनिक में आपको क्लासेस प्लस एक पर्सनलाइज्ड मेंटोर जो आपको जीएस मेंस आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस भी करवाएंगे। अगर आप ऑप्शनल की तैयारी करना चाहते हैं तो ऑप्शनल प्लस जीएस का एक कॉम्बो प्लान है जिसको आप अवेल कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर दोनों को अलग-अलग परचेस करने का कोई फ़ायदा नहीं है, साथ में लीजिए। और यहाँ पर ईएमआई ऑप्शंस भी अब अवेलेबल हैं, तो आप ईएमआई पर भी कोर्सेज को परचेस कर सकते हैं। And again do not pay this price, use the code and get 10% discount. SSC, bank, railway, state PCS जैसे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो भी आप Unacademy पर इनकी तैयारी कर सकते हैं, इनके कोर्सेज अवेलेबल हैं, but do not pay this price. आपको कोर्स इस प्राइस पे मिलेगा अगर आप कोड को यूज करते हैं। history लेक्चर सीरीज के पीडीएफ आपको इन टेलीग्राम चैनल्स पर उपलब्ध होंगे।
UPSC 2018 के प्रीलिम्स में इसी टॉपिक से संबंधित एक सवाल पूछा गया था। संथाल विद्रोह के बाद में कॉलोनियल गवर्नमेंट ने इनमें से कौन से कदम उठाए थे? पहला, the territories called Santhal Pargana were created, Santhal Pargana बनाया गया। दूसरा, संथाल से नॉन संथाल को लैंड ट्रांसफर करना इलीगल बना दिया गया। इनमें से सही ऑप्शन कौन सा है? One only, two only, both one and two, neither one not two. तो इसका आंसर आपको मिलेगा लेक्चर के अंत में, लेकिन अगर आपको पता है तो कमेंट में एक बार क्वेश्चन का आंसर जरूर दें। तो जितने भी आदिवासी विद्रोह हुए, Tribal Revolts हुए, उनमें भी सबसे मेजर कारण यही था कि लैंड सेटलमेंट रेगुलेशन, यानी जमीन से संबंधित जो नए कानून बनाए थे ईस्ट इंडिया कंपनी ने, स्पेशली इजारतदारी या फिर परमानेंट सेटलमेंट, उसके कारण ट्राइबल्स की जमीन पर भी असर आया। तो देखो, जमींदार्स पर असर आया, किसानों पर असर आया, सबसे ज्यादा किसानों पर आया था, लेकिन ट्राइबल्स पर भी काफी असर आता है, क्योंकि ट्राइबल्स अपने एरिया में शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को प्रैक्टिस किया करते थे। शिफ्टिंग एग्रीकल्चर का मतलब है कि एक जगह पर खेती करी, उसके बाद उस जमीन को छोड़कर कहीं और फ्रेश जंगल वाले एरिया में गए, जंगल साफ किया, वहां पर खेती करना शुरू कर दिया। तो कोई एक फिक्स जगह या जमीन नहीं है। लेकिन अंग्रेजों को ये व्यवस्था पसंद नहीं थी, क्योंकि उन्हें तो एक फिक्स जगह पर टैक्स लगाना था इतने साल का, पाँच या दस साल का। तो इसीलिए उन्होंने ट्राइबल लैंड्स पर जब रेवेन्यू कलेक्शन इकट्ठा करना शुरू किया तो इस तरह की प्रैक्टिसेस को उन्होंने बंद करवाना शुरू कर दिया कि शिफ्टिंग एग्रीकल्चर बंद करो, एक ही जगह पर खेती करो, यहाँ पर हम तुम्हारा टैक्स फिक्स कर देते हैं, पाँच साल दस साल का इतना टैक्स दे देना, परमानेंट सेटलमेंट तुम्हारा हो गया। ये बात ट्राइबल्स को कही गई और ये उन्हें पसंद नहीं आई। तो जब पसंद नहीं आई, टैक्स नहीं दिया गया, तो कई बार ज़मीनें उनसे हथिया ली गई। और ईस्ट इंडिया कंपनी क्या करती थी कि फेवर करती थी उन जमींदार्स को जो ट्राइबल लैंड के आसपास हैं। तो जैसे ही पहाड़ी इलाके शुरू होते थे, तो बंगाल में भी कुछ पहाड़ी इलाके हैं, राजमहल हिल्स है, झारखंड वाला जो आज का एरिया है, तो उसके आसपास के जो क्षेत्र के जमींदार हैं उनको ये कहा जाता था कि आप वहाँ से टैक्स वसूलो, टैक्स नहीं आता तो ज़मीन अपने अंडर ले लो, किसी और किसान को दे दो, ताकि हमें वहाँ से रेवेन्यू मिलता रहे। तो उसके कारण क्या होता है, दो चीज़ें होती है। एक तो ये कि जब ये ज़मीनें ट्राइबल से ले ली जाती थी तो ज़मींदार इनको किसे दे, किसको देते थे, बाहरी लोगों को। अब बाहरी लोग का मतलब कोई भी जो आदिवासी इलाके से नहीं है, तो वो हिंदू भी थे, मुस्लिम भी थे, कई सिख किसान भी आकर यहाँ पर बसना शुरू हो गए ट्राइबल लैंड्स पर। तो इसके कारण आदिवासी ज़मीनों में, आदिवासी इलाकों में बाहरी लोगों के का, की आवक हो गई, उनका आना जाना हो गया, उनकी ज़मीनों पर अब खेती दूसरे लोग कर रहे हैं। दूसरी परिस्थिति ये होती थी कि आदिवासी अपना रेवेन्यू देने के लिए उधार लेगा। किससे उधार लेगा? मनी लेंडर से। तो सूद पर यानी इंटरेस्ट पर पैसा लिया जाएगा, और अगेन उससे क्या प्रॉब्लम होती है आप जानते ही हैं, इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट चढ़ता जाता है और अल्टीमेटली वो ज़मीन मनी लेंडर के पास चली जाती थी। तो ये दो सिनेरियो होने लगे, एक तो बाहरी लोग आने लगे, दूसरा ज़मीन का रेवेन्यू वो दे नहीं पा रहे थे, खेती का रेवेन्यू, तो उनकी ज़मीनें उनके हाथ से जाने लग गई। तो ये प्राइमरी रीजंस थे सारी ट्राइबल अपराइजिंग्स के। कुछ में एक दो स्पेशल रीजंस हैं, जैसे कि खासी विद्रोह जो है उसमें मैं आपको बताऊंगा कि क्या रीजन था, एक रोड एक रीजन थी। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे पहाड़ियाज रेबेलियन। तो पहाड़िया नाम से ही आपको लग रहा होगा कि पहाड़ में रहते हैं, तो राजमहल हिल्स का जो एरिया है वहां पर ये रहते थे। अब पहाड़िया विद्रोह को समझने के लिए पहले हम वेस्ट बंगाल और झारखंड का जो आज का मैप है वो देख लेते हैं। ज्योग्राफी तो कभी चेंज नहीं होती है, केवल पॉलिटिकल बॉर्डर्स चेंज होते हैं। तो देखिए जब हम वेस्ट बंगाल में जूम इन करते हैं तो ये है कोलकाता, जो उस समय भी ब्रिटिश का कैपिटल था। इससे हम अगर उत्तर की दिशा में बढ़ते हैं तो यहाँ पर आप देखोगे ये झारखंड और बिहार का बॉर्डर है, जहाँ पर इस वक्त मेरा माउस पॉइंटर है। This is the border of Jharkhand and Bihar today. और यहाँ पर ये जो एरिया आपको नजर आ रहा है, ये ग्रीन कलर का, डार्क ग्रीन कलर का जो एरिया है, ये राजमहल हिल्स हैं, राजमहल की पहाड़ियाँ हैं। तो ये आज बंगाल इनके ईस्ट साइड में आ जाता है और ये वाला जो राजमहल हिल्स का एरिया है आज के समय में ये झारखंड राज्य में आता है, ठीक है। तो राजमहल हिल्स जो हैं इसमें ये प्रॉब्लम आई थी और आगे एक और संथाल विद्रोह आएगा, उसमें भी अगेन ये एरिया आपको याद रखना है, राजमहल हिल्स वाला, ये संथाल विद्रोह में भी काम में आने वाला है। तो पहाड़िया रिबेलियन होता है 1778 में। राजमहल हिल्स वाले एरिया के आसपास ब्रिटिश ज़मीन कब्जा करना शुरू कर देते हैं और ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ पहाड़िया उठ खड़े होते हैं और कहते हैं कि हमारी टेरिटरी को ऑटोनॉमस डिक्लेयर करो। तो इस विद्रोह के बाद में ब्रिटिश मान जाते हैं और इनकी टेरिटरी को दमनी कोह नाम से डिक्लेयर कर दिया जाता है ऑटोनॉमस। तो दमनी को एक फारसी शब्द है, ठीक है, इसका मतलब होता है कि पहाड़ों के आसपास वाली ज़मीन, पहाड़ों के नीचे वाली जो ज़मीन होती है उसको दमनी को, ये उसका फारसी शब्द है। तो क्योंकि उस वक्त पर्शियन कोर्ट लैंग्वेज थी, सारा ऑफिशियल कामकाज फारसी भाषा में होता था, तो ये नाम दिया गया दमन ई को, इस तरह से भी लिखा जाता है इसको। तो दमनी को एरिया को ऑटोनॉमस डिक्लेयर कर दिया गया। और आगे चल के संथाल रिबेलियन में भी आप देखोगे कि यही एरिया वापस आएगा, इसलिए इसको याद रखना। दमनी को में बेसिकली क्या होता है कि आगे चलकर संथाल को यहाँ पर बसाना शुरू कर देंगे ईस्ट इंडिया कंपनी की पॉलिसीज के तहत। तो यही सेम एरिया जहां पर पहले एक बार रेबेलियन हो चुका है, वहां पर आगे चलकर 1830 के दशक में फिर से एक बार रेबेलियन होगा। तो जो लोग पीडीएफ डाउनलोड करते हैं उनकी सहूलियत के लिए मैंने ये मैप यहाँ पर इसमें भी मार्क कर दिया है। अगला विद्रोह है चुआर अपराइजिंग। अब देखो ये चुआर अपराइजिंग जो है इसके बारे में मुझे भी रिसेंटली पता चला कि ये जो चुआर शब्द है ये बंगाली में सही शब्द नहीं होता है, it is a abusive word. अब हालांकि सारी किताबें इस शब्द को इस्तेमाल करती हैं इस विद्रोह को बताने के लिए, लेकिन हमारा ये फ़र्ज़ है कि अगर वो अब्यूजिव है तो हम उसका करेक्ट टर्म इस्तेमाल करें, जो थोड़ा सा एक्सेप्टेबल टर्म है वो इस्तेमाल करें। तो इसको रिवोल्ट ऑफ द जंगल महल भी कहा जाता है। आपको जंगल महल याद है ना, कल के लेक्चर में भी मैंने डिस्कस किया था। तो ये अपराइजिंग हुई थी 1766 से 72 के बीच में और उसके बाद 95 से 1816। तो देखो अब आपसे एग्जैक्ट ईयर की उम्मीद एग्जामिनर नहीं रखेगा। अब यहाँ पर आप सोच रहे होगे कि मैं सालों को कैसे याद रखूं, ईयर्स को कैसे याद रखूं, तो आप थोड़ा सा बस सीक्वेंस याद रखो कि जैसे कि पहाड़िया विद्रोह जो है ये और चुआर अपराइजिंग अप्रॉक्सीमेटली सही साथ सेम समय पर हुए थे। मेरे मुंह से भी चुआर अपराइजिंग निकल रहा है जबकि जंगल महल निकलना चाहिए, क्योंकि मुझे भी रिसेंटली ये बात मालूम चली है कि ये शब्द बंगाली में सही नहीं होता है। तो वैसे चुआर जो है they are aboriginal tribes of Jangal Mahal, Bankura और मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट है। आइए जंगल महल एरिया को भी एक बार मैप में देख लेते हैं, थोड़ा सा याद रखने में आपको आसानी रहेगी। तो देखिए ये है कोलकाता शहर, उस समय कैलकाटा इसका नाम था। ये वेस्ट बंगाल की बाउंड्री है जिस पर मैं अभी अपना माउस पॉइंटर ट्रेस कर रहा हूँ। ये झारखंड और वेस्ट बंगाल का बॉर्डर है। तो इसमें जो बांकुड़ा और मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट्स हैं इसके पास में ये है जंगल महल वाला एरिया, जो आपको थोड़ा सा ग्रीन नजर आ रहा होगा। बेसिकली ये पहाड़ी एरिया है, लाइट हिल्स हैं, छोटे पहाड़ हैं और यहाँ पर जंगल था। आज भी ये ट्राइबल एरिया है जंगल महल बाय द वे, तो ये जंगल महल एरिया कहलाता था। तो यहाँ पर ट्राइबल पॉपुलेशन ज़्यादा है, प्लेन्स एरिया ये नहीं है। और यहाँ पर जो एक दो लोकेशन है जिनका नाम आएगा, जैसे ये घाटशिला जो है, जहाँ पर अभी मैं माउस का पॉइंटर रख रहा हूँ, ये घाटशिला आएगा इसमें चुआर अपराइजिंग में या जंगल महल अपराइजिंग में। और दूसरा एक नाम आएगा रायपुर, जो भी यहाँ पर ही स्थित है। अब एग्जैक्टली यहाँ पर मैं मार्क नहीं कर रखा उसको, लेकिन वो इसी एरिया में स्थित है। तो ये इस एरिया में हुआ अपराइजिंग है। तो आप एक चीज़ नोटिस कर रहे होगे या एक ट्रेंड नोटिस कर रहे होंगे कि ये सारे रिबेलियन अभी वेस्ट बंगाल वाला जो आज का रीजन है या बिहार झारखंड का एरिया है वहां पर ही हो रहे हैं। इसके पीछे रीजन ये है कि इन्होंने सबसे पहले लैंड रिफॉर्म्स इसी एरिया में करने शुरू किए थे। तो जंगल महल में रहने वाले ये जो आदिवासी थे, ये कभी खेती करते थे, कभी शिकार कर लेते थे। They kept shifting from farming to hunting. पूरे समय ये खेती नहीं किया करते थे। इनका कोई फिक्स ज़मीन की जगह नहीं होती थी कि यहाँ पर इसका खेत है, ये उसका खेत है। तो यहाँ पर जब कुछ खेती ही फिक्स नहीं है तो लैंड रेवेन्यू कैसे फिक्स किया जाएगा। तो ये अंग्रेज़ों को सही नहीं लगा, उन्होंने लैंड रेवेन्यू फिक्स करने की कोशिश करी। उसके कारण एक्सट्रीम पॉवर्टी आती है, किसान जो आदिवासी हैं जो किसानी करते थे वो पूरी तरह से बर्बाद होने लग गए। तो अल्टीमेटली एक आर्म्ड रिवोल्ट होता है, इन्होंने हथियार उठा लिए। तो रफली जंगल महल का जो इलाका है वो ये वाला इलाका है, मैंने मैप में मार्क कर दिया again so that people who download the PDF उनको सहूलियत रहे। एक और टर्म ध्यान में रख लो, कई बार न्यूज़ में आप ये सुनोगे नॉर्थ बंगाल, साउथ बंगाल। अब वेस्ट बंगाल में भी नॉर्थ और साउथ का डिमार्केशन क्या है, तो डिमार्केशन ये वाली लाइन है। बेसिकली मुर्शिदाबाद और इससे उत्तर के जितने भी ज़िले हैं, मालदा, दिनाजपुर, ये सभी बनाते हैं नॉर्थ बंगाल, और ये वाला पूरा एरिया बनाता है साउथ बंगाल, जिसमें मेनली 24 परगना, बड़े बड़े डिस्ट्रिक्ट बता रहा हूँ, 24 परगना, बांकुड़ा, पुरुलिया, मिदनापुर, पश्चिमी पूर्वी मिदनापुर, ये सारे शामिल हैं। तो जंगल महल जो है ये बेसिकली दक्षिणी बंगाल में है, ठीक है, साउथ या फिर साउथ वेस्ट कॉर्नर आप इसको कह सकते हो, south west corner of West Bengal. Jangal Mahal का इलाका आज भी पूरी तरह से ट्राइबल डोमिनेटेड है और यहाँ की पॉलिटिक्स थोड़ी अलग ही चलती है। अगर आप वेस्ट बंगाल की पॉलिटिक्स को फॉलो करते हैं तो शायद आपने ये आर्टिकल कुछ दिन पहले पढ़ा होगा हिंदू में, नहीं पढ़ा तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपने कुछ खास मिस नहीं किया। आपको ये याद रखना है कि ये आंदोलन कब होता है। तो 1768 में जो जंगल महल में रहने वाले आदिवासी हैं वो घाटशिला के जमींदार के साथ मिलकर कंपनी के खिलाफ हथियार उठा लेते हैं। तो घाटशिला मैंने आपको मैप में अभी दिखाया है, झारखंड में आता है आज। वहां के जमींदार के साथ मिलकर इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ बगावत कर दी और ईस्ट इंडिया कंपनी की जो फोर्सेज हैं वो शुरुआत में हार गई थी, इनकी आर्मी शुरू शुरू में हार गई थी, लेकिन अल्टीमेटली जैसा कि हर विद्रोह में हुआ कंपनी रूल में या फिर ब्रिटिश शासन में, कि बाद में आर्मी और भेजी गई और ईस्ट इंडिया कंपनी ने इनको हरा दिया। तो 1771 में जो लीडर्स थे उनका नाम आपको याद रखना है, श्याम गंजन ऑफ धादका, सबला सिंह ऑफ कालियापाल और दुबराज। वेस्ट बंगाल पीसीएस अगर आप दे रहे हैं तो आपके लिए नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, झारखंड पीसीएस वालों के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो ये रिबेलियन सप्रेस कर दिया गया था, लेकिन फिर 1798 में फिर से चुआर्स बगावत करते हैं और इस बार रायपुर के जमींदार के साथ मिलकर बगावत होती है। बेसिकली रायपुर के, रायपुर आता है वेस्ट बंगाल में आज के समय में, तो रायपुर का जो जमींदार था दुर्जन सिंह, उसको उसकी जमींदारी से हटा दिया गया था। मैंने आपको बताया जो टैक्स नहीं दे पाता था उनको हटा दिया जाता था जमींदारी से। तो इसके विरोध में 1500 चुआर आदिवासी हथियार उठा लेते हैं, बगावत कर लेते हैं कि रायपुर एस्टेट को हम किसी और के हाथों में नहीं जाने देंगे। मतलब वो जमींदार के हाथ से एस्टेट छीनकर किसी और को दिया जा रहा था, लेकिन उसके खिलाफ ये बगावत शुरू हो जाती है। ये वाला भी रिवोल्ट ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा दबा दिया गया। यहाँ पर लीडर्स कौन है? मधाब सिंह, राजा मोहन सिंह, जमींदार ऑफ जूरिया, लक्ष्मण सिंह ऑफ दुलमा। ये नाम है, नाम UPSC मुझे नहीं लगता कि ये वाले नाम पूछे जाएंगे, मेनली रीजन पूछा जाएगा। तो टाइम पीरियड, रीजन और रीजन, एरिया कौन सा है वो भी याद रखो, एरिया बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने शायद शुरुआत में रीजन मिस कर दिया था, तो इसीलिए मैं आपको मैप्स भी दिखा रहा हूँ ताकि आपको एरिया याद रहे। तो ये रायपुर है, इसकी जो लोकेशन है देख लो, ये वाला जो ग्रीन एरिया है ये जंगल महल एरिया, इसके पास में ही रायपुर का एस्टेट था। फिर आते हैं हम खासी रिवोल्ट पे। तो गारो, खासी, जयंतिया, ये तीनों जो एरिया है ये कहाँ पर आते हैं? मेघालय में, आपको मालूम ही होगा। तो खासी हिल्स जो हैं उसके थ्रू एक सड़क बनाना चाहते थे अंग्रेज। तो ये जो असम वैली है, बेसिकली गुवाहाटी वाला एरिया है, यहाँ से ये एक रोड बनाना चाहते थे डायरेक्टली जो बंगाल के प्लेन्स तक चली जाए, क्योंकि ये पूरा तो पहाड़ी एरिया है, इसको चीरते हुए यहाँ पर एक सड़क बनाई जानी थी जो सिलहट में जाकर कनेक्ट करती। तो इसके खिलाफ खासी विद्रोह होता है। ये मेन रीजन था खासी विद्रोह का। 1829 में ये रिवोल्ट होता है। ईस्ट इंडिया कंपनी एक सड़क बनाना चाहती थी ब्रह्मपुत्र वैली से सिलहट तक, लेकिन इस सड़क बनाने के कारण या फिर सड़क बनने के बाद खासी को ऐसा लगा कि बहुत सारे बाहरी लोग आ जाएंगे, चाहे वो अंग्रेज हो, बंगाली हो, बिहारी हो, उत्तर भारत के हो, हमें ये सब नहीं चाहिए। उनको दिखने लगा था कि रोड कंस्ट्रक्शन हो रहा है तभी इतने सारे बाहर के लोग आ गए हैं, तो जब रोड बन जाएगी तो शायद और ज़्यादा ये लोग आ जाएंगे और हमारी सिक्योरिटी चली जाएगी। तो इसी के खिलाफ खासीज ने विद्रोह किया। Tirath Singh was the leader. इसमें खासी, गारो, खामती, सिंगपो ये सब शामिल हुए थे और इनका लक्ष्य ये था कि बाहरी लोगों को भगाओ। अब बाहरी लोगों में ब्रिटिश भी शामिल थे और ये लोग भी शामिल थे, बंगाली, बिहारी, मतलब जो भी भारत के अन्य हिस्सों से भी है वो भी शामिल था। तो ये थोड़ा सा इसका पॉइंट आप याद रखिएगा। It was not just against the British but also against other people from India जो यहाँ पर वेलकम नहीं थे। 1833 में इस रिवोल्ट को फाइनली सप्रेस कर दिया गया, दबा दिया गया ब्रिटिशर्स के द्वारा। अगला है कोल विद्रोह या कोल म्यूटिनी। 1831 साल बहुत ही इंपॉर्टेंट है और लोकेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कोल आदिवासी छोटा नागपुर प्लेटू में रहते थे। छोटा नागपुर प्लेटू आज का जो छत्तीसगढ़ झारखंड वाला एरिया है, ये वाला रीजन है छोटा नागपुर प्लेटू। तो यहाँ पर ये रहा करते थे। इनके साथ भी यही समस्या हुई कि इनकी ज़मीनों को बाहरी लोगों को दिया जाने लगा। अगर ये रेवेन्यू नहीं दे पाते थे तो बाहरी लोगों को दे दिया ज़मीन, और मनी लेंडर्स आकर बहुत सारे फ्रॉड कॉन्ट्रैक्ट करने लग गए थे। और फ्रॉड कॉन्ट्रैक्ट इसलिए करते थे क्योंकि आदिवासी पढ़े लिखे नहीं थे, इलिटरेट नहीं थे, तो उनसे फारसी भाषा में कुछ पढ़ा नहीं जाता था, तो उनके साथ फ्रॉड कॉन्ट्रैक्ट करके उनसे ज़बरन उनकी ज़मीनें छीन ली, चोरी छिपे उनसे बहुत ज़्यादा पैसे वसूल कर लिए। तो ये सब काम होने लगा था, इसके कारण कोल नाराज़ हो गए। दूसरा, ब्रिटिश जुडिशियल और रेवेन्यू पॉलिसीज़ जो हैं वो इनके ट्रेडिशनल सिस्टम्स को पूरी तरह से चेंज कर रही थी। मैंने आपको बताया कि पहले गाँव में पंचायत के पास अधिकार थे, जुडिशियल पावर्स भी थे, वो अब नहीं रहे। सेम कोल आदिवासी समाज के साथ था, जो इनके ट्रेडिशनल वे ऑफ जस्टिस थे उसको बदला जा रहा था, रेवेन्यू पॉलिसीज ब्रिटिश अपनी लगा रहे थे। तो ये सब रीजंस के कारण कोल विद्रोह होता है और कोल विद्रोह को भी सप्रेस कर दिया गया। 1831 इसका बस ईयर याद रखिएगा और छोटा नागपुर प्लेटो याद रखना है आपको, लोकेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगली है हो अपराइजिंग 1820 से 1837। ये कहाँ पर होती है? ये होती है झारखंड वाले एरिया में। जो आज का जो झारखंड वाला एरिया है उसमें सिंहभूम नाम की एक जगह है। आपने माइनिंग वाले जो चैप्टर्स पढ़ते हैं आप ज्योग्राफी में, तब आपने ज़रूर पढ़ा होगा। तो ये है सिंहभूम जो मैप में मार्क्ड है। तो सिंहभूम वाले एरिया में, जिसको कई बार the den of Ho tribe भी कहा जाता है सिंहभूम को, तो यहाँ पर राजा ऑफ पराहट और हो ट्राइब इन्होंने मिलकर ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ लड़ाई छेड़ दी। 1827 में फाइनली इन्होंने सरेंडर कर दिया। 1831 में फिर से एक बार हो और मुंडा आदिवासी मिलकर, मुंडा भी एक ट्राइब है इसी एरिया की, ये दोनों मिलकर फिर से बगावत करते हैं। तो देखो बार बार बगावत होती जाती थी छोटी मोटी, लेकिन फिर से उसको सप्रेस कर दिया जाता था। तो 1831 में फिर से इन्होंने बगावत करी against the farming revenue policy कि हम टैक्स इस तरह से नहीं दे सकते एक ही जगह पर, और अगर उनसे ज़मीनें ले ली जा, जाती थी तो बंगाली लोग आने लग गए थे यहाँ पर। वैसे भी कई मनी लेंडर्स जो थे वो आस पास में एरिया कौन सा है, देखो बंगाली तो है, तो यहाँ के लोग तो आके बसेंगे, तो यहाँ के लोग आकर मनी लेंडिंग का काम करने लगे थे, ज़मीनें उनके पास जाने लगी थी। तो ये भी एक रीज़न था विद्रोह का। तो आप देखो कई सारे विद्रोह में कारण केवल अंग्रेज़ नहीं है, बल्कि अंग्रेज़ों के साथ आए दूसरे एरियाज़ के हिंदुस्तानी लोग भी हैं, तो उनको भी बाहर निकालना एक टारगेट या फिर ऑब्जेक्टिव हुआ था इन सारे विद्रोह का। हालांकि प्राइमरी ऑब्जेक्टिव वो नहीं था। और ये आ क्यों रहे थे Bengali? Because of the British revenue policies, इसीलिए ये आकर बाहर के लोग यहाँ पर सेटल होना शुरू हुए थे। तो सिंहभूम नाम जगह, जगह का नाम याद रखिएगा। अगला है असम का सिंगपोर रिबेलियन। तो सिंगपो भी एक ट्राइब है असम में। 1830 में इन्होंने रिवोल्ट किया, स्मॉल स्केल छोटे छोटे रिवोल्ट करते रहे कई सालों तक। 1839 में इन्होंने एक बड़ी सफलता हासिल करी जब वहां के लोकल ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट की इन्होंने हत्या कर दी। रिवोल्ट का लीडर थे चीफ निरांग फिडू, और इन्होंने कई ब्रिटिश ब्रिटिश गैरिसन्स पर अटैक किया, कई सोल्जर्स को भी मारा, बट अल्टीमेटली ये रिबेलियन भी फेल हो जाता है। फिर आती है खोंड अपराइजिंग। खोंड एक ट्राइब है जो उड़ीसा और आंध्र प्रदेश के श्रीकाकुलम और विशाखापट्टनम जिलों में रहते हैं। तो देखो ये वाला जो एरिया है कोस्टल एरिया, विशाखापट्टनम, श्रीकाकुलम, ये उड़ीसा और आंध्र प्रदेश का जो बॉर्डर एरिया है, इस एरिया में रहने वाले ये लोग थे खोंड। और इनके भी विद्रोह का रीज़न यही था कि कंपनी द्वारा सपोर्टेड ज़मींदार जो हैं वो ट्राइबल लैंड्स को हथियाना शुरू कर चुके थे, नए नए टैक्सेस आ रहे थे और अपनी पुरानी ट्राइबल कल्चरल प्रैक्टिसेस को इन्हें छोड़ना पड़ रहा था क्योंकि कंपनी के नियम कानून इस प्रकार के थे। तो फाइनली खोंड, गुमसर और कालाहांडी ट्राइब्स ये विद्रोह कर देती हैं और इनके लीडर थे चक्रा बिसोई। नाम याद रखिएगा, चक्रा बिसोई ये लीडर का नाम है। 1837 से 1856, आप देखो ऑलमोस्ट 19-20 साल तक, ये वाला भी देखो तो आप लगभग 13 साल तक ये चल रहा है। लेकिन होता क्या है कि ये पूरे समय विद्रोह नहीं चलते थे, जब भी इनके पास पावर आई, थोड़ा सा ये पावरफुल हुए तो अटैक कर दिया, फिर वापस उसके खिलाफ कोई एक्शन लिया गया। जब स्थिति बहुत ज़्यादा बढ़ जाती थी, यानी कि पानी ब्रिज के ऊपर से बह जाता था, तब कैलकाटा से प्रॉपर आर्मी की टुकड़ियाँ भेजी जाती थी और उस समय इस तरह के विद्रोह खत्म कर दिए जाते थे। अगला है भील रिवोल्ट। अब देखो भील रिवोल्ट है ना 1857 के बाद भी आएगा, ये 1857 के पहले वाला है। तो भील आदिवासी राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश इन एरियाज में रहते हैं। तो इसी एरिया में जो गुजरात वाला रीजन है यहाँ पर ये रिवोल्ट हुआ था 1817 से 1846 तक। नवक दास जो है वो लीडर थे। कॉज क्या था, जब भी अकाल पड़ा, जब भी हालत खराब थी किसानों की, उस समय भी टैक्स वसूला जाता था, इससे किसान नाराज थे, भील नाराज थे। तो पंचमहल डिस्ट्रिक्ट है गुजरात में आज, वहाँ पर ये रिवोल्ट शुरू होता है। और आपने नाम सुना होगा गोधरा का, तो गोधरा के बिल्कुल पास में स्थित है पंचमहल। लीडर्स के नाम याद रखिएगा कि रूपा सिंह और जारिया भगत, ये भी लीडर्स हैं। Suppression of revolt after execution of leaders. तो इस तरह के विद्रोह जो भी करते थे उसमें अंग्रेजों का टारगेट यही होता था कि इनको मार दो। जैसे राजा महाराजा हैं, अब वो ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद में राजाओं को या नवाबों को नहीं मारा गया क्योंकि वो लीडर्स हैं बड़े स्तर के, लेकिन यहाँ पर इस तरह के जिन्होंने आर्म्ड रेबेलियन किए उनको तुरंत ब्रिटिश ने मार दिया, जो भी लीडर्स थे उनके। अगला है कोली अपराइजिंग। तो कोल और कोली अलग अलग है, कंफ्यूज मत होना। कोली जो है ये वेस्टर्न इंडिया में, ठीक है, वो कोल हमने पढ़ा था वो कहाँ थे, वो तो यहाँ ईस्टर्न इंडिया में थे। अब जो कोली हैं ये आज भी महाराष्ट्र के कई एरियाज में रहते हैं, जो वेस्टर्न घाट्स वाला एरिया है, यानी कि भील टेरिटरी है, ये जो पूरे हिल हिली एरिया है वेस्टर्न घाट्स के, इस एरिया में कोलीज भी रहते हैं। तो कोलीज ने भी कई बार बगावत करी, अठारह सौ उनतीस, अठारह सौ उनचालीस, अठारह सौ चवालीस से अड़तालीस, बेसिकली नाइनटीन सेंचुरी में मल्टीपल अपराइजिंग्स हैं। इनका भी कारण यही था कि इनकी ज़मीनें जा रही थी, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा था और इनके जो किले थे उनको भी डिसमेंटल किया जा रहा था। कोलीज जो हैं ये मराठा को सपोर्ट किया करते थे, लेकिन मराठास अब खत्म हो चुके हैं। थर्ड एंग्लो मराठा वॉर के बाद मराठा पावर खत्म हो चुका है पूरी तरह से, तो ये भी एक रीज़न था। और मराठा पावर खत्म होने के पीछे ही रामोशी अपराइजिंग्स का भी कॉज है। रामोशी जो है ये भी महाराष्ट्र में रहते थे, वेस्टर्न घाट्स में, और इनको मराठा आर्मीज के द्वारा हायर किया जाता था। मराठा आर्मी में ये सैनिक की नौकरी किया करते थे, लेकिन जब थर्ड एंग्लो मराठा वॉर के बाद कई सारी आर्मी रेजिमेंट्स को डिसबैंड कर दिया गया, क्योंकि अंग्रेजों को लगता था कि ये जो पुरानी इनकी आर्मीज हैं, पुरानी रेजिमेंट्स हैं, इनमें फिर से बगावत हो सकती है, तो कहीं फोर्थ एंग्लो मराठा वॉर की नौबत ना आ जाए, इसलिए उन्होंने जो पेशवा की आर्मी है उसको पूरी तरह से डिसबैंड कर दिया था और नई रेजिमेंट्स रेज करी थी। तो उसमें रामोशीज जो हैं इनकी नौकरियां चली गई थी, इसीलिए इन्होंने बगावत करी। लीडर्स के नाम इंपॉर्टेंट है, चित्तूर सिंह, उमाजी नायके और बापू त्रिम्बक जी।
सावंत। अगर आप स्टेट पीसीएस के एग्जाम दे रहे हैं जैसे महाराष्ट्र पीसीएस का, तो ये नाम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इनको आपको अच्छे से याद रखना पड़ेगा। तो कॉज याद रखना। बाकी UPSC मोस्टली यही पूछेगा कि रामोजी अपराइजिंग के पीछे कारण क्या था। कारण ये था एनेक्सेशन ऑफ पेशवा टेरिटरी और अनएम्प्लॉयमेंट आ गया था, इनकी नौकरियां चली गई थी फौज में जो ये नौकरी करते थे। इस रिवोल्ट को सप्रेस करने के लिए पहली बार अंग्रेजों ने दिमाग लगाया, नौकरी दे दी। बिल्कुल सिंपल सा फंडा है, देखो जनता को चाहिए नौकरी और इन्होंने दे दी नौकरी, तो सारा रिवोल्ट खत्म। उनको ज़मीन भी दी गई, आर्मी पुलिस सब में रिक्रूट किया गया, तो बिल्कुल सही तरीके से इस रिवोल्ट को इन्होंने खत्म किया। 1839 में एक बार फिर से रामोशीज रिवोल्ट कर देते हैं, क्योंकि उस समय जो सतारा के राजा थे, राजा प्रताप सिंह, ये कौन सी ब्रांच है मैंने आपको बताया था, याद है, मराठास में दो ब्रांच थी शिवाजी के परिवार की, उनमें से एक है। तो वहां के राजा को अंग्रेजों ने हटा दिया था, तो इसीलिए ये रिवोल्ट होता है। 1840-41 में फाइनली ब्रिटिश इस रिवोल्ट को पूरी तरह से समाप्त कर देते हैं। अगला है संथाल रेबेलियन। अगर आप इस पूरे लेक्चर में से अगर एक चीज़ याद रख के जाते हो तो वो संथाल रेबेलियन याद रखना। संथाल रिवोल्ट जो है वो काफ़ी ऐतिहासिक विद्रोह है। उसके पीछे दो तीन कारण हैं। पहला, ये अट्ठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी या फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था, उससे जस्ट एक साल पहले हुआ था। तो कई लोग इसको इसका हिस्सा भी मानते हैं, मतलब कई हिस्टोरियंस कहते हैं कि भाई संथाल रिबेलियन से आप शुरुआत मानो, 1857 नहीं बल्कि 1855 से इस रिबेलियन की शुरुआत मानो, लेकिन ज़्यादातर हिस्टोरियंस इस मत में इसको नहीं मानते हैं क्योंकि इनके रीज़न अलग थे, वहाँ पर रीज़न अलग थे। अब देखो संथाल भी ट्राइबल्स हैं जो इसी एरिया में रहते हैं, कई सारे उड़ीसा में भी रहते हैं, झारखंड, छत्तीसगढ़, वेस्ट बंगाल, बहुत बड़ी टेरिटरी में ये फैले हुए हैं। अब हुआ क्या था कि परमानेंट सेटलमेंट के बाद अंग्रेजों ने ये पॉलिसी बनाई कि एक काम करो, आपकी अगर दूसरी जगह ज़मीनें जा रही है, आपके पास कुछ है नहीं, तो आप यहाँ पर आओ, हम आपको सेटल करेंगे। किस एरिया में? राजमहल हिल्स में। याद है आपको राजमहल हिल्स कहाँ पर थे? झारखंड, आज का जो झारखंड है वहाँ पर ये स्थित थे। तो राजमहल हिल्स वाली जो टेरिटरी है ये वाली, यहाँ पर इनको सेटल किया गया between Bhagalpur and Rajmahal hills. तो ये है भागलपुर, गंगा नदी के किनारे स्थित है बिहार में। तो भागलपुर और राजमहल हिल्स ये रहे, इस एरिया के बीच में इनको यहाँ पर सेटल किया गया था संथाल को। तो जब ये यहाँ पर सेटल किए गए तो इनको कहा गया था कि आप यहाँ पर आराम से शांति से खेती करो, आपको कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा। लेकिन 10-20 साल के अंदर अंदर ही ये सारी सिचुएशन बदल गई। तो शुरुआत में तो अंग्रेजों ने संथाल ज़मीनों के ऊपर कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं करी, लेकिन 10-20 सालों में क्या होता है कि वही वाली पुरानी ट्रिक्स यहाँ पर भी इस्तेमाल करी कि ज़मींदारों के थ्रू ज़मीन हथियाने की कोशिश करी, टैक्स कोई दे नहीं पा रहा है तो या तो उसको मनी लेंडर पैसा दे रहा है या फिर ज़मींदार ही उसकी ज़मीन ले रहे हैं। तो ऐसे करके संथाल को यहाँ पर भी उनसे ज़मीनें ली जाने लगी। बाय द वे ये एरिया कौन सा है? दमनी को, ये वही पहाड़िया रेबेलियन वाला एरिया है, भागलपुर और राजमहल हिल्स के बीच में। इस एरिया में ये सब कुछ हो रहा है। तो संथाल जो है वो इससे काफ़ी नाराज़ हो गए। उन्होंने कहा कि हम बाहरी लोगों को भगा देंगे यहाँ से। बाहरी लोगों को संथाल कहते थे दिकू। तो बाहरी लोगों को भगाने की जब बात करी गई तब इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ बगावत कर दी और इनका टारगेट ये था कि ईस्ट इंडिया कंपनी को उखाड़ फेंकेंगे। ये बोलते भी थे कि हमें तो ईस्ट इंडिया कंपनी को यहाँ से भगा देना है, उनको रेवेन्यू अब नहीं देंगे।
विद्रोह की लीडरशिप करी थी चार भाइयों ने, जिनमें से दो के नाम हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं, सीदो और कानू मुर्मू। इन दोनों ने इस बगावत को लीड किया था। संथाल आदिवासियों को एक करने के लिए, बगावत के लिए, उकसाने के लिए सिद्धू और कानू मुर्मू ये कहा करते थे कि देखो हमारे जो भगवान हैं, जो ठाकुर हैं, उन्होंने कहा है कि हमें आज़ादी मिलनी चाहिए, तो इट इज़ आवर ड्यूटी कि हम इसके लिए लड़ें। और इस बगावत को कई बार संथाल हूल भी कहा जाता है। ये नाम इंपॉर्टेंट है, हाईलाइट कर लेना। कई बार इसको डायरेक्टली हूल के नाम से ही पूछ लिया जाता है एग्जाम्स में, और कुछ नहीं, बस इतना पूछते हैं कि व्हेन वाज हूल ऑर्गेनाइज्ड, या कब हुआ था, कौन सी ट्राइब थी, कौन सा एरिया था। तो इस हूल में या फिर इस बगावत में ज़मींदार, महाजन्स और अन्य लोगों पर हमले करने शुरू किए गए। ज़मींदार पर क्यों? क्योंकि वो ज़मीनें ले रहे थे। महाजन क्यों? क्योंकि वो पैसे दे रहे थे और हथिया रहे थे ज़मीनों को। उनके घरों पर हमले हुए। कुछ रेलवे कंस्ट्रक्शन साइट हैं, उन पर भी हमले हुए थे। रेलवे बनना शुरू ही हुआ था नया नया, और जो अंग्रेज़ों की डाक थी, डाक लेकर जाते थे, उन लोगों पर भी हमले हुए। इस विद्रोह में, यानी आदिवासियों के विद्रोह में, कई दूसरे लोगों ने भी उनका साथ दिया। तो जैसे ग्वाला या जो दूध का काम करते हैं, मिल्कमैन, लोहार, इन्होंने भी आदिवासी का साथ दिया और संथाल रिबेलियन में इनको सपोर्ट किया। ईस्ट इंडिया कंपनी को पहली बार आदिवासियों की तरफ से एक सीरियस चैलेंज मिला था, इसीलिए इस विद्रोह से निपटने के लिए उन्होंने एक तो मार्शल लॉ का इस्तेमाल किया और एक बड़ा कैंपेन चलाया। अभी तक हमने जितने भी आदिवासी विद्रोह पढ़े हैं उनमें इतने बड़े-बड़े कैंपेन नहीं चले थे, छोटे-मोटे कैंपेन थे, लेकिन यहाँ पर प्रॉपर बड़ा आर्मी कैंपेन था, प्रॉपर लड़ाइयाँ होती थी और पंद्रह हज़ार संथाल मारे गए थे। जस्ट इमेजिन कितनी बड़ी लड़ाई हुई होगी कि एक आदिवासी समूह जिसमें, जिसकी आबादी भी शायद लाखों में ही है, करोड़ों में भी नहीं है, कुछ लाखों में थी, उसके पंद्रह हज़ार लोग मारे गए। कई गांव के गांव पूरे डिस्ट्रॉय कर दिए गए। इनफैक्ट अंग्रेज़ ये पॉलिसी रखते थे कि जिन गांव से ज़्यादा बगावत थी उन गांव को तो उन गांव के घरों को हाथियों के द्वारा कुचलवा दिया जाता था। इस तरह से सप्रेशन किया गया। विद्रोह के जो दोनों लीडर्स हैं, दोनों भाइयों को ईस्ट इंडिया कंपनी ने मार दिया था और यहाँ पर 1866 नहीं 56 होना चाहिए, सॉरी फॉर दैट मिस्टेक. लेकिन इन हज़ारों संथाल की जो मृत्यु है वो व्यर्थ नहीं गई, क्योंकि अंग्रेज़ों ने इस विद्रोह के बाद एक्चुअली में कुछ बदलाव किए। दो बदलाव किए। सबसे पहला, इन्होंने एक अलग डिवीजन बना दिया, एक अलग ज्योग्राफिकल डिवीजन बना दिया बंगाल प्रेसिडेंसी के अंदर। इसको कहा गया संथाल परगना डिवीजन। आज भी झारखंड स्टेट में this is a separate division. तो संथाल परगना डिवीजन आज भी झारखंड में अलग है और लगभग यही एरिया था, थोड़ा सा कुछ बंगाल का एरिया भी इसमें शामिल था जब अंग्रेजों वाला टाइम था। तो यहाँ पर वो राजमहल हिल्स वाला एरिया है जो मैंने आपको मैप में दिखाया था। तो संथाल परगना डिवीजन अलग बना दिया गया और यहाँ पर एक अलग कानून लागू कर दिया, संथाल परगना टेनेंसी एक्ट। तो उस कानून पर मैं एक दिन एक स्पेशल वीडियो भी बनाऊंगा, आप उसको जरूर देखिएगा। उस कानून का जिस्ट ये है कि उसमें संथाल से नॉन संथाल को ज़मीन ट्रांसफर नहीं हो सकती। तो मान लो कोई मनी लेंडर, कोई महाजन उनसे पैसे लेकर किसानों से या I am sorry Santhal से उसकी ज़मीन लेकर किसी और को देना भी चाहे तो वो नहीं दे सकता था। तो यही क्वेश्चन पूछा गया था UPSC में, तो इसका आंसर है सी। पहली बात भी बिल्कुल सही है, संथाल परगना क्रिएट किया गया और संथाल की ज़मीन नॉन संथाल को नहीं बेची जा, जा सकती।
और आप जानते ही होंगे कि आज भी भारत के कई राज्यों में इस प्रकार के नियम कानून है कि शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब की जो ज़मीन है वो non schedule caste non schedule tribe व्यक्ति को नहीं बेची जा सकती। इस प्रकार के रूल्स आज भी एग्जिस्ट करते हैं। तो ये जो संथाल परगना टेनेंसी एक्ट है इसको एक दिन हम अलग से डिस्कस कर देंगे। और इसका एरिया रफली याद रख लेना कि भागलपुर जो बिहार है उसका एक डिस्ट्रिक्ट बहुत बड़ा था, पहले वो झारखंड वाले एरिया में भी आता था, और बीरभूम जो वेस्ट बंगाल का एक डिस्ट्रिक्ट है वहाँ से एरियाज इससे निकाले गए और संथाल परगना क्रिएट किया गया। तो ये संथाल परगना टेनेंसी एक्ट आता है 1876 में। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। Pathfinder Test Series को जरूर अटेम्प्ट करें। डेली टेस्ट होते हैं इसमें, हफ्ते में 6 दिन फ्री टेस्ट सीरीज है। और यहाँ पर हमने कुछ अवार्ड्स भी रखे हैं टॉप 10 रैंकर्स के लिए, लेकिन सबसे बड़ा अवार्ड ये होगा कि आपके प्रीलिम्स में नंबर अच्छे आ जाएं। संडे को Unacademy कॉम्बैट है, इसमें हज़ारों एस्पिरेंट्स एक साथ हिस्सा लेते हैं, तो आपको ओवरऑल अपनी तैयारी का स्तर यहाँ पर जांचने को मिल जाएगा। और यहाँ पर तो बहुत बड़ी बड़ी स्कॉलरशिप्स हैं, तो इसमें भी हिस्सा लें। Again it's a free initiative. और कई लोग मैसेज करके या कमेंट करके बोलते हैं कि हिंदी में क्यों नहीं करवाते, तो देखिए आप अपनी ऐप की लैंग्वेज को हिंदी में चेंज कर दीजिए तो ऑटोमेटिकली सारे क्वेश्चन आपको हिंदी में नजर आएंगे। तो कॉम्बैट, Pathfinder, ये सब हिंदी में भी अवेलेबल है, just change the language in your settings. इसी के साथ ही लेक्चर समाप्त होता है। Pathfinder को Subscribe जरूर करें अगर आपको लेक्चर्स अच्छे लग रहे हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसे शेयर करें। Have a great day.